हेलो, TopperLearning में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कोई भी टू डिजिट नंबर, दो टू डिजिट नंबर का मल्टीप्लिकेशन कैसे करें फटाफट। Okay, for example 65 multiplied by 36। Okay, अगर आप इसे नॉर्मली मल्टीप्लाई करने जाओगे तो आपको इस पे ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि ये two digit into two digit है, तो आप इसको ऐसे वर्टिकल वे में लिख के मल्टीप्लाई करोगे, कैरी फॉरवर्ड सब करोगे तो आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। लेकिन ये जो ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, इससे आप फटाफट इसका आंसर निकाल पाओगे। ओके, सो इसका ट्रिक है, पहले आपको क्या करना है, पहले आपको मल्टीप्लाई करना है six into three. Okay, six into three करोगे तो ये आएगा 18, तो 18 आपको यहाँ पे ऐसे लिख देना है, ठीक है, first digit into first digit दोनों मल्टीप्लिकेशन का। फिर आपको second digit into second digit, six five और फाइव सिक्स क्या आता है 30, इसको आपको ऐसे लिख देना है। एक बार ऐसे आपने लिख दिया तो आपका ये स्टेप नंबर 1 कंप्लीट हो गया। अभी आप स्टेप नंबर 2 करोगे तो स्टेप नंबर 2 के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करोगे फाइव इंटू थ्री, वो होता है 15, फिर सिक्स इंटू सिक्स, पेरिफेरी वाले नंबर्स को आप मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, एंड एंड वाले। तो अभी ये एंड और ये एंड और इसका ये एंड और ये एंड, बोल सकते हो आपकी जो एंड एंड में बैठे उनको आप मल्टीप्लाई करोगे। तो फाइव थ्री ज़ा क्या आता है 15 और सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। इसको आपको ऐड करना है, ठीक है, तो ऐड करोगे तो आपको आएगा, ये आएगा 11 और ये 51, ठीक है। अभी आपको 51 मिल गया। 51 को आपको क्या करना है, इधर एक जीरो डालना है पहले, उसके बाद आपको 51 ऐसे लिख देना है, ठीक है, और इसको आपको ऐड करना है। जब आप ऐड करोगे तो ये बनेगा 0 4, ये बनेगा आपका 3 और कैरी फॉरवर्ड 1 2। तो आपका जो मल्टीप्लिकेशन का आंसर है 65 इंटू थर्टी सिक्स वो आएगा 2340। ओके, आप इसको कैलकुलेटर में भी मल्टीप्लाई करके देख सकते हो, यही आंसर आएगा आपको। तो ये होता है मेथड कोई भी टू डिजिट नंबर को मल्टीप्लाई करने के लिए। तो आपके पास दो टू डिजिट होंगे यहाँ पे, 65 और 36। तो पहला स्टेप है आपको फर्स्ट इंटू फर्स्ट यहाँ पे लिख देना है, सेकंड इंटू सेकंड यहाँ पे लिख देना है। फिर बाद में आपको क्या करना है कि बीच वाले टर्म्स और एंड वाले टर्म्स को मल्टीप्लाई करना है, जो एंड एंड में बैठे हैं उनको मल्टीप्लाई करना है। तो उसको मल्टीप्लाई करके आपको ऐड करना है उसको। तो five into three plus six into six thirty six. तो ये जो आएगा नंबर, आपको एक जीरो डालना है पहले, उसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है, मतलब एक जगह छोड़ के लिखना है 51 और यहाँ पे एक जीरो डाल दोगे आप। फिर आपको इसको ऐड करना है तो आपको डायरेक्टली आपको मिल जाएगा इसका मल्टीप्लिकेशन। ओके, इसका और एक दो एग्जांपल देख लेते हैं।
Ninety two into thirty two okay so पहला स्टेप है first into first so nine three आता है ट्वेंटी सेवन फिर सेकेंड इंटू सेकेंड फिर सेकेंड इंटू सेकेंड यहाँ पे आपको फोर आएगा, लेकिन फोर नहीं लिखना है, आपको लिखना है ज़ीरो फोर ओके सो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, ये याद रखिए, हमेशा आपको टू डिजिट ही आना चाहिए, ठीक है? अगर आपको सिंगल डिजिट आ रहा है तो आपको उधर एक ज़ीरो डाल देना है सामने। तो आप नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन आपने लिख दिया और टू इंटू टू आपको फोर आ गया तो आपने क्या लिखा? ज़ीरो फोर ठीक है? फिर आप करोगे टू थ्री ज़ा सिक्स प्लस नाइन टू ज़ा एटीन, इसको आप ऐड करोगे तो ये आता है आपका ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर को आप कैसे लिखोगे? एक जगह छोड़ोगे यहाँ पे तो आप उधर ज़ीरो लिखोगे नीचे, फिर आप ट्वेंटी फोर लिख दोगे। फिर आपको बस इसको ऐड करना है तो फोर फोर ये नाइन आ जाएगा और ये टू, तो two thousand nine forty four. तो आप अगर इसको मल्टीप्लाई करके देखोगे कैलकुलेटर में भी आपको यही आंसर आएगा। ओके, सो ये एक सिंपल सा मेथड है, ये आपको लगता होगा कि ये ज़्यादा टाइम लग रहा है, लेकिन नहीं लगेगा इसको। इसको आप प्रैक्टिस करोगे जैसे तो ये फटाफट आप आंसर निकल पाओगे। अगर आप 92 इंटू थर्टी टू मैनुअली करके देखोगे और ऐसे करके देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें कम टाइम लगता है। ओके, तो आप इसको ट्राई कीजिए। मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल्स देता हूँ, इसका आंसर आप मुझे लिख के कमेंट में दे देना, ठीक है। सो आपका पहला है 42 इंटू फिफ्टी फोर, सेकेंड वन होगा 63 इंटू नाइनटीन और थर्ड वाला है 23 इंटू एटी नाइन। तो इसके आंसर्स आप मुझे कमेंट्स में बताइए। ये स्टेप्स फॉलो कीजिए, आपको जल्दी में आंसर आ जाएगा। ओके, बस ये याद रखना, अगर सिंगल डिजिट बन रहा है तो एक जीरो डाल देना, हमेशा टू डिजिट होना चाहिए यहाँ पे multiplication. Okay, so two into two four आ रहा है तो मैं उसको जीरो फोर लिख दिया। बस यही एक चीज आपको याद रखना है, बाकी सब तो सेम है जैसे हम लोग ने किया हुआ है। तो बस ये वीडियो में इतना ही। आगे हम ऐसे ही मैथ ट्रिक वाले वीडियोस देखते रहेंगे। तब तक के लिए keep learning and take care. Thank you.